हेलो फ्रेंज आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार सबसे पहले मैं संधिया आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल संधिया डांस कोवर में आशा करती हूँ कि आप सब बढ़िया होंगे तो फ्रेंट मैं भी बढ़िया हूँ मस्त हूँ तो आज का ड वब कर लेंग आगी कोजिशन में जब सेंगा मैं में सबसे पहले लाइक पजिशन बताती के सहले हो चुम्स कोंों करोच अपको पके सुछपट दुक्चे 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 अगर हम इसी step को left leg से कर रहे हैं तो left leg को हलका से उठाने फिनीचे हलका से उठाने फिनीचे पर हमें थोड़ा सा लचक लानुए ऐसे 1, 2, 3, 4 जो हमारा दूसरा पाउं है यानि की right leg वो अपनी जगा पे रहेगा तो friend अगर हम इसी step को right side से करेंगे I mean right leg से करेंगे तो friend हमारा जो left leg है वो अपनी चलगा पे रहेगा और right leg से हमें करना है 1, 2, 3, 4 तो friend आपको left leg की position समझ आ गई होगी friend हमें करना है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो जब हम इस step को कर रहे है तो आपने ध्यान दिया होगी कमर कमर का main role है कमर को हिलाना है में 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 So friend एक चीज़ को ध्यान में रखना है जो भी steps बता रहे हैं beat के according करना है अगर music fast है तो हमें थोड़ा सा fast करना है और जैसी music अगर थोड़ा सा slow है तो हमें slow करना है जैसे friend देगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 अगर थोड़ा beat टेज़ है पाहमें करना है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो friend ये तो थी मेरी lactic position I hope आपको अच्छे से समझ आ गई होगी तो आप मैं आपको बताती है hand work हम सारे steps में अपने hands का work कुछ इस तरह करेंगे तो आपको मैं पहले बता देती हूँ सिर्फ हमें अपने hands को सीधा ओल्टा सीधा ओल्टा तो आए friend आप मैं आपको बताती है अपना पहला step तो हमें simply आपको leg position पता है ऐसे करना है और जो हमारी hands की position है वो हमें करना है friend यह step हमारा mostly उन songs में लगेगा जैसे की मुखडा पिया का मैंना face से related कोई song है जैसे हरियाली बननो तो उसमें लगेगा तो friends लेकिए हमें करना है simply 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 बहुत simple है बहुत हमें अपने hands को अपने face के आगे रखे और ऐसे करना है दीरे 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 पाओ के according हमें अपने hands को खोला तो friend एक बार मैं hand up up foot up को साथ में करके बताती है तो हमारा step कुछ इस तरह होगा हमें करना है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ये तो था मेरा पहला step आप मैं आपको बदा कि अपना second step तो second step के लिए हमें करना है तो friend हमारे hands कुछ इस तरह होगा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 पर हमें front में नहीं करना है हमें अपने hands को ऐसे रखे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 या फिर हम ऐसे भी रख सकते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो friend I hope आपको hands का वाक अच्छे से समझ आ गया होगा तो आप मैं आपको बताती हूँ hand walk और foot park को साथ में तो friend हमें कुछ इस तरह करना 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 इसी step form इस तरह भी कर सकते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो friend I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा तो ये तो था मेरा second step आप बताती हैं आपको अपको अपको थर्ड step तो थर्ड step के लिए हमारी hand की position कुछ इस तरह रहेगी तो हमें करना है, simply हमें अपनी hand को face के सामने रखता है ऐसे नहीं, एक हाथ हमारा आपकी तरफ और एक हाथ मेरा मेरी तरफ मतलब एक हाथ हमारा भार की तरफ और एक हाथ हमारा अंदर की तरफ और करना हमें 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 I hope आपको अच्छे से समझा दियोगा 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 बहुत प्यारे स्ट्रेप है, जब आप इसे किसी भी सॉंगर परफॉंग करोगे तो फ्रेंड इतना प्यारा लगता है इस स्ट्रेप तो आप एक बार देखिए फ्रेंड 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 आपको अच्छे से समझा गया है, बहुत प्यारा स्टेप है आप मैं आपको अपना बताती है, फॉर्थ स्टेप तो फॉर्थ स्टेप के लिए हमारी हैंड की पोजिशन कुछ इस तर होगी तो हमें अपने हैंस को करना है हाई हैंस की पोजिशन, एक ही पोजिशन होगी फ्लोर की तरब और एक ही पोजिशन होगी हमारी तरब जैसे हम ऐसे कर रहे थे वैसी हमें निच्छे करना है और फ्रेंड करना है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ऐसी फिर रिपीट करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 आई हो फ्रेंड आपको अच्छे से समझ आगिया होगा तो आप मैं आपको एक बार फुट्वक और हैंड़क को साथ में गरके बताती हूँ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 यह तो था मेरा फॉर्थ स्टेप आई हो आपको अच्छे से समझ आगिया होगा आप मैं आपको बताती है अपना last and final step तो hands की position बताती हूँ hands की position कुछ इस तरह होगी तो हमें करना है हमें अपने hands को रखना है ऐसे एक हैंड हमारा ऐसे रहेगा राइट हैंड और चो लेफ हैंड है वो हमारा ऐसे रहेगा जैसे हम राइट साइड को लेजाएंगे तो हमारा जिल लेफ हैंड और फ्रेंट के आ जाएगा राइट हैंड हमारा साइड हो जाएगा तो फ्रेंड आई वोप आपको समझ आगिया होगा तो ऐसे करना हमें आप मैं आपको hand work और foot work को साथ में करके बताती ही तो हमें करना है वान टू थी फोर फाइव सिक्स तेवन एट वान टू थी फोर फाइव सिक्स सेवन आज की स्टेप्स बहुत प्यारे वोग व्यूटिफुल स्टेप्स ते इन स्टेप्स तो जब आप सॉंक्स में करेंगे तो यकीन मानिए बहुत प्यारे स्टेप्स हैं बहुत प्यारे लगते हैं करते वक्त अगर इनको अच्छी तरह करा जाएं तो फ्रेंड आईए एक बार रिवाइस कराएं करेंगे जाएं करेंगे लगते हैं आपको सारे डांस में सब्सक्राइब अच्छे से क्लियर हो गयोंगे अब टाइम आगी है डाम स्टिप्स का अगर आप बिगनास हैं और डाम सीख रहे हैं तो आपको एक चीज अपने दिमाद में बेठा लेनी चेलिए डांस सीखते वक तो अगर आप बिगनास हैं तो इस बाद को आप ध्यान से सुनें कि आपको डांस करते हुए अपनी बॉड़ी को बिल्कुल रिलाक्स होना है टाइट नहीं रखना डांस करते हुए अगर हम आप बार बार प्रैक्टिस स्वाग्ट नहीं आप ठैक्टिस करेंगे हन्डेट परसें रिजर्ट काईगा 100% आपको नहीं लौने लग जाएंगे तो अगर आप नहीं दो टिप्स को अपना लेते हैं तो तो आपको इंप्रूमेंट जरूर दिखनेगी तो फ्रेंट आज क अगर आपको मेरी वीडियो करती हूं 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 अगर